हेलो डियर स्टुडेंट कैसे हैं आप आसा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और आप S.S.C. G.D. के एड़्जाम के तैयारे पूरे जोरो सोरो से कर रहे हैं लोगे और हम इस वर से प्रार्खना करते हैं कि वो आपकी महनत को तरक्की दे आपकी महनत को सफल बनाए देखिए आज हम इसमें आपके लिए S.S.C. G.D. की कलास में सामान्य हिंदी में समास भाग दो लेकर आए हैं भाग दो लेकर आए हैं इससे पहले हम भाग एक करा चुए हैं भाग एक में हमने देखा समास होता क्या है समास होता क्या है कितने परकार का समास होता है और इसमें हमने तीन परकार के समास भाग एक में देखे हैं जीरो टू जीनियस कलास में आप ये पढ़ रहे हैं जो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं चले उन्हें भी बता कि हमने पहले भाग में क्या-क्या पढ़ा, पहले भाग में हमने जाना समास क्या होता है, समास सब्द का अर्थ है संक्सित, संक्सित मैंने छोता, जिसमें दो या दो से अधिक सब्द मिलकर जो आपस में संबंद रखते हूं, एक नया सब्द बनाते हैं, जो की समास कहलाता है अब बात आती है समास के प्रकार समास हमारे छे प्रकार क्या होते है देखे एक बार जल्दी से रिपीट करते हुए चलते हैं छे प्रकार के समास हमने बताया था छे प्रकार के समास नमबर एक अव्यवी भाव समास अव्यवी भाव समास इस समास में क्या होता है? इसमें क्या होता है? पर्थम पद परधान वैसेस अन्यपद अव्यव ये पहचान है पर्थम पद परधान होता है वे सेस्पद अव्यव ये हो गया ये समाज अव्यव भाओ अब इसे उधारन बता दे इसके जैसे यथा सिग्र यथा सिग्र सिग्रता से सिग्रता से देखिए यथा सिग्र यथा सिग्र में पहला पद हमने बताया इस समास का जब भी ग्रह करते हैं तो पहला पद परधान होता है यहां पर देखे पर्थम पद परधान होता है तो सिग्रता से से जो अन्य है वो अवियव होगा हमारे ठीके जैसे यथा सक्ति सक्ति के अनुसार यथा सक्ति सक्ति के अनुसार यहां देखे पहला पद प्रदान है से सन्य पद अव्यव बचा होगा सक्ति के अनुसार तो आपको यह समझ आ गया होगा अवियवी भाव समास यथा सिग्र यथा सक्ति आ जन्म जन्म जब इसका विग्रह करेंगे क्या बनेगा जन्म से लेकर जन्म से लेकर तो इसका पर्थम पद परधान हुआ तो इस परकार के सब्द हमारे क्या होते हैं समास कहलाते हैं जो की क्या होता है विग्रह करने पर देखिए अभी अभी भाव समास में क्या होता है पर्थम पद पुरधान होता है सेस्पद अभियव होता है हमने आपको समझाये यथा सिग्र सिग्रता से यथा सक्ती सक्ती के अनुसार आ जन्म जन्म से लेकर हातो हात हातो ही हातो में रा नमबर दो क्या था हमारा द्वीगु समास इसमें क्या होता है इसमें हमारा पर्थम पद संख्या वाचक होता है मेन पॉइंट लिखा रहा हूँ वैसे तो मैंने डिटेल में इसकी वीडियो बना रखियprene भागे कि में फिर भी द्वीगु समास पहला पद संख्या वाचक संख्या को बताने वाला पहला पद संख्या को बताने वाला संख्या वाचक जैसे चो राहा चो राहा चो राहा क्या है चार राहो या चार रास्तों का सम्हूँ देखिए पहला पत संख्या को बता रहा है तो हमारा द्विगु समास हुआ है इसके बाद और ले लेंगे तो देखिए क्या है चवन्नी चवन्नी चार रानों का सम्हूँ तिरनेत्र तिरनेत्र तीन नेत्रों का सम्हूँ तिरनेत्रों का सम्हूँ देखिए मैंने जल्दी से आपको आज फिर से रिपीट कर दिये हैं यह दोनों समास हमारे अव्यवी भाव और द्विगु समास अवियवी में क्या होता है पर्थम पद परधान होता है सेस पद अवियव होता है जैसे यथा सिग्र सिग्रता से यथा सक्ती सक्ती के अनुसार आजनम जनम से लेकर यहाँ पर आप देख सकते हो तीनों धारनों में हमारा पहला पद परदान है इसमें देखते हैं दीगु समास में पहला पद संख्या वाचक संख्या को बताने वादा चोर आहा, चार रास्तों का समूँ, चवन्नी, चार आनों का समूँ, तिर नेत्र, तीन नेत्रों का समूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो, देखिए, पहले पद में संख्या को बताया जा रहा है, तो यह किसमें गया हमारा अद्विगु समास में, चलिए इसे मैं हटा देता होता क्या है हमारा, तत्पुरुस समास, तत्पुरुस समास में हमारा क्या होता है, कारक चिन्नों का लोप होता है, कारक चिन्हों का लोप, मैं आपको लिखवा दू, कारक चिन्हों का लोप होगा, कारक चिन्हों का लोप कारक चिन्हों का लोप होता है कारक चिन्हों कौन-कौन से हमारे करम कारक यानि के कौन-कौन से तत्पुरूस बनेंगे इसमें करम तत्पुरूस करन तत्पुरुष संप्रदान तत्पुरुष अपादान तत्पुरुष अपादान तत्पुरुष और हमारा अधिकरन तत्पुरूस, संबद तत्पुरूस, संबंद तत्पुरूस, यह होते हैं हमारे, छे समास होते हैं, तत्पुरूस के कितने भाग होते हैं, छे, करम तत्पुरूस, करन तत्पुरूस, संब्रदान तत्पुरूस, अधिकरन तत्पुरूस, और संबुधन तत्पुरूस, संबंद तत्पुरूस, चलिए इन्हें आँ उधारन से देख लेते हैं, ठीके, उधा रसोई घर पूछ लिया कि इसमें बताओ कुन सा समास है तो आप इसका विग्रह करके देख लोगे देखिए आपको पता तो नहीं लग रहा है यहाँ पे कारक्चिन का लोप है आपको पता ही नहीं लग रहा है कारक्चिन मैं एक बार कारक्चिन लिक्दू करता है इसका कारक्चिन होता है को इसका से के लिए से अलग होना का की के सम्मन इसका होएगा मे पर ये सम्मन होगा का की के ये सब तो यहाँ पर देखें कौन सा बन रहा है रसोई घर तो इसे हम क्या लिख सकते हैं घर के लिए रसोई रसोई घर तो क्या बना हमारा घर के लिए रसोई तो भी भक्तिचिन क्या रहा है के लिए और के लिए किसका भी भक्तिचिन है हमारा यहाँ पर देखें के लिए के लिए किसका है संपरदान तत्कुश तो हम क्या कह सकते हैं रसोई घर कोन सा समास है हमारा संपरदान तत्पुन, ऐसे ही आप और देख लीजिए, रोग मुक्ती, रोग मुक्ती, चलिए इसका विग्रह करके देखते हैं, रोग, रोग से मुक्ती, रोग से मुक्ती, यानि के रोग से अलग हो चुके हैं हम, और अलग होना को अंदर साता है, अपादान तत्पुन, ये रहा यां, से अलग होना, रोग मुक्ती, रोग से अलग होना, तो कहां चला गया हमारा ये, ये चला गया हमारा अपादान में, अपदान तत्पुरूश में, से अलग होना, रोग मुक्ती, अपदान तत्पुरूश, किसी वस्तू से, किसी से, अलग होना, अलग होना को अंदर साता है, अपदान कारण, से अलग होना, ठीके, और देख लेते हैं, सेना पती, सेना पती, इसका करेंगे हम, समास विग रहे क्या बनेगा सेना का पती सेना का पती, तो सेना किस से संबंदित हो गई, पती से, तो यह किस से हो गया, संबंध तत्पूरूश यह दिखा रहा है, यहाँ पे देखिए संबंध का रहा है, संबंध तत्पूरूश का रहा है तो ये किसमें चला गया हमारा संबन्द तत्पुरुष समास में का की के ये देखे यहां पर विवक्तिचिन का रहा है इसका विवक्तिचिन का की के है तो ये हमारा संबन्द तत्पुरुष हो गया सेना पर तो इस परकार से हमने आपके लिए तीनों समास रिपीट कर दिये चलिए, अब लड़ते हैं हमारे जो अन्य तीन और समास है, उनकी और उन्हें देख लेते हैं, बहुत अच्छे से, उनका ध्याय करेंगे, इसे मैं हटा देता हूँ. अब बात करते हैं अपने, दवन्दव समास, यह क्या होता है, इसके बारे में हम आपको बताएंगे, बहुत अच्छे से, आराम से, वो तो रैपिडली थोड़ा फाशली उनके बारे में बताया है, ताकि आपके नूलिज बनी रही, दवन्दव समास, इस समास में, इस समास में दोनो ही पद परधान होते हैं, दोनो ही पद परधान होते हैं, परधान का मतलब दोनो ही पदों का अपना महत्तव होता है, दो पद होंगे दवन्दव, इसके नाम से आप देख रहे हैं, दवन्दव, दो पद होंगे और दोनो ही पद परधान होंगे, और एक दूसरे का विलोम भी हो सकते हैं, वे एक दूसरे का विलोम भी हो सकते हैं, एक दूसरे का में सब्द क्या हो सकते हैं, तथा योजक्चिन दिया जा सकता है, नहीं भी दिया जा सकता, तथा योजक्चिन योजक्चिन ये वाला चिन योजक्चिन दिया जा सकता है, नहीं भी दिया जा सकता, या नहीं भी दिया जा सकता, ये तो ही इसके बारे में इसकी परिभासा, कि कैसे पहचान करेंगे, दवंदव समास है के नहीं है, कैसे, इस समास में दोनों ही पदपरधान होते हैं, एक बात हो गई, कि दोनों पदपरधान होंगे, दोनों का समान महत्ता होगा, कुन से समास में, दवंदव समास में, इसके बाद दूसरा क्या है वे एक दूसरे का विलोम भी हो सकते हैं वे जो दो पद दिये गए हैं आपको वे एक दूसरे का विलोम भी हो सकते हैं अगर आपको एक दो पद दिये हुए दिखाई देगे और वे एक दूसरे का विलोम है तो आप कहेंगे कि दवंदर समा से इसके बाद योजक चिन ये वाला चिन योजक चिन दिया जा सकता है या नहीं भी दिया जा सकता जादतर आपको योजक चिन देखने को मिलेगा लेकिन ना भी मिला तो आपको मैंने तीन पहचान बता दी एक तो एक दूसरे का विलोम होंगे जदी विलोम भी ना दिया योजक्चिन भी ना दिया तो तीसरी कंडिशन जरूर देगा कि दोनों पद परधान हो कैसे चलिए देख लेते हैं रात दिन रात दिन जब हम इसका समास्वी ग्रह करेंगे तो क्या बनेगा हमारा देखिए ये दे दिया यहां पर योजक्चिन रात दिन इसका समास्वी ग्रह क्या बनेगा रात और दिन तो दोनों का अपना अपना महत्व हो है दोनों ही परधान होए रात और दिन ठीक है? दिन काम करने के लिए दिन काम करने के लिए है तो रात आराम करने के लिए है तो दोनों का अपना महत्तो है के नहीं दोनों पदपरधान हुए के नहीं रात दिन ये योजफचिन भी दे दिया उसने और एक दूसरे के विलोम भी दे दिये देखो दोनों मिल गए और दोनों पदपरधाने रात आउर दिन लाब हानी लाब हानी लाब या हानी दोनों गई अपना महपत हो है लाब या हानी देखिए योजवचिन दिया गया है और एक दूसरे के विलोन सब्द भी है लाब हानी लाब या हानी लाब आउर हानी ऐसे लिख सकते हैं उसके बाद उपर नीचे माता पिता तो आप अपनी नीचे जिन्दगे में बहुत सारे इस प्रकार के उधारन देखते हो जो आपको दवंदव समास के बारे में बताते हैं देखें उपर नीचे, उपर या नीचे माता पिता और बहुत सारे उधारन आप अपने सामान्य जीवन में दवंदव समास के देखते हो जिस से आपको यह प्रतीत हो जाता है कि कहां पर हमारा दवंदव समास है हमने आपको दवंदव समास की तीन पहचान बता दी है और आप तीनों को पढ़ लेंगे तो आप कभी भी दवंदव समास या कोई भी किसी भी प्रकार का समास में गलती नहीं करोगे हिंदी की प्रिक्साद और ये बहुत important है आप इसका notes बनाते चलेंगे बहुत ही अच्छे से लिखवाया जा रहा है आपको उधारण सही जैसे सुख दुख अरे बहुत सारे बनते हैं ये तो सुख दुख सुख दुख इसका समास विगर है क्या हो जाएगा हमारा सुख और दुख सुख और दुख ये बहुत है तो ये था आपका दवंदव समास जिसकी पहचान क्या होती है कि दोनों पद परधान होंगे या दो सब्द दिये जाएंगे दो वर्ड जो कि एक दूसरे का विलोम सब्द होंगे अन्यथा उनके बीच में योजक्चिन होगा तो हमने आपको एतीन पहचान बताई है आपको कोई ना कोई पहचान वहाँ पर जरूर मिलेगी और आप उसे देखकर के आसानी से अपना दवंदव समास चुन सकते हैं चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं बहु ब्रीही समास, इसके बाद है बहु ब्रीही समास, देखिए क्या बनता है हमारा बहु ब्रीही समास, बहु ब्रीही समास, बहु ब्रीही समास में क्या होता है, इसकी क्या पहचान होती है, बहु ब्रीही समास क्या होता है, इस समास में आए हुए पद अपना अर्थ छोड़ देते हैं और किसी तीसरे पद की और इसारा करते हैं, तो वो आमारा बहुब्री ही समास कहलाता है। चलिए देख लेते हैं इस समास में में आए सभी पद एक पद आजाए दो पद आजाए। सभी पद अपना अर्थ त्याग कर यानि कि अपना अर्थ छोड़ कर किसी अन्य पद की ओर इसारा करते हैं। अन्य पद की ओर इसारा करते हैं या अन्य पद की प्रधानता को दिखाते हैं। या अन्य पद की प्रधानता को दिखाते हैं। अन्य पद की प्रधानता को दिखाते हैं। देखें बहुबरी समास हमारा क्या बना कि इसमें क्या होता है। इस समास में आए सभी पद सभी ये लिखना भूल गया में। आए सभी पद इस समास में आए सभी पद अपना अर्थ त्याग कर किसी अन्य पद की योर इसारा करते हैं। या अन्य पद की प्रधानता को दिखाते हैं। बहुबरी ही समास हमारा कहलाता है। चलिए इसे उधारन की साहता से समझ लेते हैं। यहाँ पर लिखते हैं हम समासिक पद। और यहाँ लिखेंगे समास विग्र है। और यहाँ लिखेंगे अन्य पद। यानि के जिस पद की ओर वो किसारा कर रहा है। अन्य जैसे लंबो दर लंबो दर तो लंबो दर का समास विग्र है क्या होगा हमारा। जब हम इसका समास विग्र है करेंगे तो क्या बनेगा। लंबा है उधर जिसका। लंबा है उधर। उदर माने पेट, यानि कि जिसका पेटलंबा है, लंबा है उदर जिसका, और किसका लंबा है उदर, लंब उदर किसे कहा गया है, अर्थार स्री गनेश जी को, लंबो दर, लंबो दर का समा स्विगर है क्या बना? लंबा है उदर जिसका अर्थार स्री गनेश, देखें यहाँ पर इन्हों ने अपना अर्थ त्याग दिया है लंबो दर, अपना अर्थ त्याग दिया है और तीसरे अर्थ की ओर इसारा कर दिया है कि श्री गनेश है उप, यहाँ पर देखिए, अपना अर्थ त्याग कर किसी अन्यपद की ओर इसारा करते हैं, अर्थार्थ अन्यपद की प्रधानता दिखाते हैं, तो प्रधानता किसकी है यहाँ पर, गनेश जी की है, श्री गनेश, इसी प्रकार हम और देख सकते हैं, दे पांच है आनन जिसके आनन माने मुख, पांच है आनन, आनन मुख, पांच है आनन मुख जिसके अर्थार कौन है वो, पांच मुख वाले, भगवान सीव, भोले ना, भगवान सीव, तो किसकी और इसारा किया है इन्होंने, पांच है आनन जिसके यानिके मुख, पांच है आनन मुख जिसके अर्थार्थ भगवान सीव है वो, इसके बाद जैसे आपको दिखा बता दिया जाए दसानन, तो ये क्यों है दसानन, सब जानते हो दसानन के नाम से कौन परसिद है, दस है सिर्या मुख जिसके, दस है मुख या आनन, दस है आनन, दस मुख वाला कौन है, मुख जिसके, अर्थार्थ, अर्थार्थ, कौन बना ये दस मुख वाला, रावन, बना रावन, दस मुख वाला कौन मना, रावन, तो यहाँ पर ये पद अपना अर्थ छोड़कर तीसरे पद की ओर, या तीसरे सब्द की ओर इसारा कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये क्या कहलाएंगे, यह यहाँ पर कहलाएंगे, दवन्दव समास, चक्रधर, चक्रधर, चक्र को धारन करने वाले, चक्र को कोन धारन करता है? चक्र को धारन करने वाले, तो चक्र को कोन धारन करता है? अर्थार कोन है वो? सिरी हरी विश्णु जी तो क्या कहेंगे हम सिरी विश्णु भगवान सिरी विश्णु भगवान आपका करेंगे बेड़ा का तो इस प्रकार से चक्र धर चक्र धर चक्र को धारन करने वाला रथार सिरी विश्णु भगवान तो ये हमारा दवन दव बहुबरही समास में जाएगा सोरी क्या होता है बहुबरही जिस समास में आए वे सभी पद अपना अर्थ छोड़ कर किसी अन्यपद की और इसारा करें या अन्यपद की प्रधानता को बताएं वो बहुबरही समास होता है हमने आपको कुछ उधारन यहां पर दिये हैं इनकी सायता से आपको किलियर हो चुका होगा आपको बहुत अच्छे से मालूम हो गया होगा कि बहु ब्रहीर समास में किस प्रकार से कारिये होता है लंब उधर लंबा है उधर जिसका अर्थार्थ स्री गनेश पंचानन पांच है आनन मुख जिसके अर्थार्थ पांच मुख हो वाला भगवान सीव देखें यहां पे पंचानन अपना अर्थ छोड़ दिया इसके अर्थ की कोई महत्तर नहीं गा भगवान सीव की आगई बाद इस प्रकार से हम बहु ब्रही समास की पैचान कर सकते हैं आसानी से अब हमारा अंतिम समास है कर्म धारिय समास मैं आपको एक बात बता दूँ बहु ब्रही समास और कर्म धारिय समास में बहुती कम अंतर होता है बहु ब्रही समास में तो तीसरे पद की और इसारा होता है लेकिन कर्मधारिय समास में बस समास का विग्रह होता है ये हमारा अंतर होता है वरना कोई अंतर नहीं होता देखने में उधारन में सब सेम दिखाई देंगे आप चलिए देख लेते हैं कर्म धारिय समास अब देख लेते हैं हमारा अन्तिन समास है कर्म धारिय समास कर्म धार्य समास देखिए अगर मैं आपको हिंदी ट्रिक से बताने लगा तो क्या होगा मैथमेटिक्स हम ट्रिक से पढ़ सकते हैं हिंदी में अगर हम ट्रिक लगाएंगे तो बहुत कुछ छुप जाता है तो ट्रिक यही है के मेन पॉइंट पर फोकस करे और अगर आप एक बार पढ़ लोगे एक बार इसका नोट्स बना लोगे तो आपको कभी भी भुश्य में हिंदी में किसी परकार की समस्चा का सामना नहीं करना पढ़ेगा और आप अपनी परिक्सा में सत परतिसत इस हिंदी में 40 में से 40 नंबर लेके आओगे यदि यहां से राप्ठ पढ़ोगी चलिए देख लेते हैं कर्म धारिय समास हमा क्या होता है कर्म धारिय समास देखिए जिस समास में समस्त पद प्रधान होता है समस्त पद प्रधान होता है अर्थार विशेशन विशेशन और विशेश्य विशेशन और विशेश्य दोनों समान रूप से परभावी हूँ विशेश्य विशेशन और विशेश्य दोनों ही समान रूप से परभावी होंगे परभावी होंगे तथा एक ही कारक विभक्ति का प्रियोग होता है प्रियोग होता है प्रियोग होता है एक ही कारक विभक्ति का प्रियोग होता है विशेशन और विशेश्य समान रूप से परभावी होते हैं और समस्त पद ही हमारा परभावी होता है देखे पोईंट हमारे क्या है मेन मेन एक ही कारक विभक्ति का प्रियोग विशेशन और विशेश्य से दोनों समान रूप से परभावी समास में समस्त पद परधान तो यह नहीं है के परथम पद या दूसरा पद पूरा का पूरा पद परधान होगा और विशेशन और विशेश्य से दोनों समान रूप से परभावी होंगे और एक ही कारक विभक्ति का परियोग होगा चलिए देख लेते हैं उधारन से यह हमारा हो गया है यहाँ पर समासिक पद समासिक पद यहाँ पर लिख देता हूँ समास विग्रहे समास विग्रहे तो समासिक पद हमारा है महावीर समासिक पद हमने क्या लिखा है महावीर और जब हम इसका समास विग्रहे करेंगे तो क्या आएगा महान है जो वीर तीसरे पदकी और इस आरे पे नहीं जाएंगे महावीर, महान है जो वीर देखें दोनों का महान हो गया हमारा विसेशन और वीर हो गया वीर तो जिसके बारे में बात की जा रही है तो महान है जो वीर तो विशेशन और विशेश से दोनों की ही समान प्रधानता हमारा ये बताता है जैसे नील कमल नील कमल नीला है जो कमल नीला है जो कमल नीला है जो कमल प्रधानत ध्यापक प्रधानत ध्यापक तो इसका समास विग्रह करेंगे तो क्या प्राप्त करेंगे हम देखना जरा प्रधान है जो अध्यापक प्रधान है जो अध्यापक इस प्रकार से आप देख रहे हो यहाँ पे कि यहाँ से हम देख सकते हैं कि इसमें विशेशन और विशेश से दोनों की परमुकता है और पूरा पद समस्थ पद ही हमारा प्रधान है इसमें यह आपको बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे आज कर्मधारिय समस आप इसको जब भी देखोगे इसके एक्जामपल से भी पहचान लोगे कि महावीर महान है जो वीर नील कमल नीला है जो कमल तो इसमें कर्मधारिय में क्या होता है वो आप से special पूछेगा कि कर्मधारिय समस का उधारन है कर्मधारिय समास का उधारन है आपको देदेगा नील कमल या नीला है जो कमल इसका समास विग्रे है और एक देदेगा नील कमल तो समास विग्रे क्या होगा इसका नीला है जो कमल और आपको पैचान क्या मिली कर्मधारिय समास की कि जिस समास में समस्त पद प्रधान होता है जिसमें विशेशन और विशेश्य दोनों ही समान रूप से प्रभावी होते हैं और एक ही कारक्वी भक्ती का प्रियोग होता है जैसे महावीर महान है जो भी और इससे पहले हमने आपको बताया बहुब्रिही समास बहु ब्रही समास में क्या बताया कि इसमें समासिक पद का अपना कोई महत्तव नहीं होता क्योंकि उसमें चाहे दो पद आएं चाहे तीन पद आएं दोनों ही अपना अर्थ क्याक कर तीसरे पद की और इसारा करते हैं अर्थार तीसरे पद्धि प्रधानता बताते हैं जैसे लंबा है उदर जिसका अर्थार स्रीगनेश पंचारन पांच है मुक्जिस के अर्थार भगवान सी और उससे पहले हमने आपको दवंदव समास बताया दवंदव में क्या बताया हमने आपको कि इसमें दोनों पद्ध प्रधान होते हैं समान बूप से और योजक चिन दिखाई देगा आपको और एक दूसरे के विलूम सब्द भी मिल सकते हैं जैसे रात दिन रात आउर दिन माता पिता माता उर पिता इस प्रकार से आज हमने आपके समास को कंप्लीट कर दिया है इसमें हिंदी की कलास में कल आपके लिए संधी की कलास लेके आएंगे संधी बहुती परिक्सा की दरश्टी से बहुती महत्वपून होता है हर किसी परिक्सा में एक-दो संधी पूछी जाती है तो आपको बहुती सरल सभाव से सरल तरीके से हिंदी की कलास में संधी कराई जाएगी तो आप यहां से समास देखिए और प्रिक्समे हाई स्कोर कीजिए